आज का टॉपिक कमपटेटिटिव इग्जाम्स और ग्रेजुएशन के स्टूरेंट्स को सामने रखते हुए चूस किया गया है अगर आप लोग CSS या PMS की एक्जाम्स देना चाहते हैं या पिर आपके English Grammar Regarding Sentence Making Week है तो ये टापिक आपके लिए है आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल देंग फ्लेक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे पैल आइकन को भी जरू ट्लिक कर दें ताके हमारे नए आने वाले तमाम English Lectures का नोडिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंच सक जिस तरह गुफटबू करते हुए आवाज का उतार चरहाओ, चहरे के तासुराद, हातों की हरकात, जजबात और एहससात की अकासी करते हैं इसी तरह फिक्रे का मफ्हूम वाज़े करने के लिए औकाप यानिके पंक्चुएशन का सही इस्तमाल बहुत जरूरी है पंक्चुएशन मार्क्स are marks or stops which divide a long sentence or a passage into small parts to enable the reader to understand the meaning properly यानि किसी लंबे फिक्रे को औकाफ या निशानात के जरी छोटे-छोटे हिस्सों में तकसीम कर देना जिससे पढ़ने वाला सही तौर पर मतलब समझने के काबिल हो जाए आएज हम seven punctuation marks के बारे में बात करेंगे ये ऐसे punctuation marks होते हैं जो अमोमन sentence के आखर में आते हैं जब जुमला मुकमल हो जाता है और इन marks के बाद कोई और punctuation mark इस्तमाल नहीं किया जाता pause punctuation marks ये दूसरी टाइप है जिसमें comma, colon और semicolon शामिल है ये वो ओकाफ हैं जो ये बताते हैं कि कहां रुकना है और कुछ देर ठहर के जुमले को मुकमल करना है इसके साथ साथ हम apostrophe को भी discuss करेंगे जो कि एक और common punctuation mark है Terminal punctuation mark Number 1. Full stop or period The full stop which is also known as a period in American English, it is one of the most important punctuation marks ये वो punctuation mark है जो हमें ये बताता है कि कब जुमला मुकमल हो गया है और ये जुमले के आखर में इस्तमाल होता है इसके rules को examples की मदद से समझते हैं I have not seen who killed Mr. Brown अब इस जुमले में आप देखेंगे कि question mark यहां पर लगाया गया है तो क्या इसके बाद भी full stop लगाया जाएगा? नहीं क्योंकि ये सवाल है और question mark ये exclamation mark के बाद full stop की धुनजाईश नहीं है अब अगली example देखें He is an employee at Apple Inc. अब इस जुमले में एक full stop लगाया गया है जो के incorporation की abbreviation है यानी मुकफफ को जाहर कर रहा है तो क्या इसके बावजूद भी full stop की गुनजाईश है? जी नहीं अगर कोई abbreviation जुमले के आखर में आ जाए तो ये एक ही full stop काफी है इस जुमले की इखतान के लिए और किसी और full stop की जरूरत बाकी नहीं रह जाती She bought a new car अब इस जुमले में full stop लगाया गया है और आखी लफ्स और full stop के दरमियान कोई space नहीं रखी जाएगी पर जब अगला जुमला इसके आगे लिखा जाएगा तो space दी जाएगी और नए जुमले के आखाज में capital letter का इस्तमाल भी किया जाएगा full stop किसी request या command के बाद भी इस्तमाल किया जाता है अगली टाइप है question mark यानि सवाल या निशान की इसे interrogation mark भी कहा जाता है और ये direct questions के लिए इस्तमाल होता है यहाँ ये एक direct question है और उसके लिए question mark यूज किया गया है अब अगली example देखें अब इस जुमले में सवाल किया गया है कि क्या तुमने किताब पढ़ी और उस किताब के title में भी question mark इस्तमाल हुआ है तो क्या हम दो question mark से इस्तमाल करेंगे? नहीं ऐसे case में सिर्फ एक ही question mark इस्तमाल किया जाएगा जो सवाल और title को जाहर करेगा नमबर त्री exclamation mark ये थर्ड टाइप है exclamation mark यानि फजाया निशान ये emotions यानि जजबात को जाहर करने के लिए इस्तमाल होता है वो जजबात जो हम spoken English में जाहर करते है written English में उन्हें exclamation mark से जाहर किया जाता है और इस जुम्ले में कहा गया है कि कितना खुबसूरत फूड है और exclamation mark आखर में लगाया गया है ये हैरानगी को जाहर कर रहा है और इसके बाद किसी भी किसम का punctuation mark इस्तमाल नहीं होगा अब इस जुम्ले में हुरे के बाद exclamation mark आया है और वो खुशी को जाहर कर रहा है जबकि जुम्ले के आखर में फुल स्टॉप लगाकर जुम्ला एंड किया गया है अब हम सबसे ज़्यादा गलत इस्तमाल होने वाले punctuation mark की निशान दही करेंगे जिससे post punctuation mark कहा जाता है यानि ये कॉम्ला आपको बताता है कि कुछ देर का वकफा लेकर आगे बढ़ना है जो रूल्स हैं वो हम इनकी examples के 3 डिस्किस करेंगे अब जब आप एमिल करते हैं तो आप डियर मैडम या डियर सर लिखने के बाद कॉमा का इस्तमाल करते हैं और इसी तरह यूर्स पेद्फुली एक्सेटरा के बाद भी कॉमा इस्तमाल होता है ये format कहलाता है और इसे ऐसे ही लिखा जाता है सारा प्लीज पास मीदा पैन यहां जब आप किसी शखस का नाम लेंगे और उससे मुखाब होकर अपनी बात करेंगे तो उसके नाम के बाद भी कॉमा इस्तमाल होगा और कॉमा के बाद का पहला लैटर भी कैपिटल में लिखा जाएगा अगर हम एक ही संटेंस में कई चीज़ों को लोगों को या जगों को डिसकस करेंगे तो उनके दरमयान भी कॉमा इस्तमाल किया जाता है यहां आप देखेंगे कि मैंने शुगर के बाद कॉमा इस्तमाल किया है जबके मिल्क के बाद नहीं क्योंकि यहां end के जर्ये से sentence की अगले हिस्से को जोड़ा गया है और आखर में फुल स्टॉप लगा दिया गया है अब ये example देखें यहां पर दिन के बारे में बताया गया है जिसमें ये जाहर है कि आज का दिन लंबा और ठका देने वाला था ये एक ही दिन के बारे में दो adjectives इस्तमाल करके बताया गया है जिनके दर्मियान कॉमा लगाया जाएगा और आखर में उसी तरह फुल स्टॉप honestly I did not like this dress हम कॉमा का इस्तमाल extra words इजाफी अलफाज के बाद भी करते हैं और यहां इस जुमले में कॉमा का इस्तमाल हुआ है honestly के बाद he studied for the exam so he got good grades अब इस जुमले को देखें इस तरह के sentences को compound sentences कहा जाता है जो अपने आप में ही मुकमल होते हैं यहां so इस्तमाल किया गया है जो एक coordinating conjunction है और जब भी किसी coordinating conjunction को जुमले में इस्तमाल किया जाएगा तो उससे पहले कॉमा इस्तमाल किया जाएगा because of rain he could not come अब ये example देखें इसे complex sentence कहा जाता है इसका पहला हिस्सा because of rain एक dependent clause है जो के जुमले के दूसरे हिस्से he could not come पर depend कर रहा है यहाँ he could not come एक independent clause है और इन दोनों जुमलों को आपस में जोडने के लिए कॉमा इस्तमाल किया गया है और अगर इस जुमले को यू लिखा जाए he could not come because of rain इस सूरत में कॉमा इस्तमाल नहीं किया जाएगा आगे बढ़ते हैं semi colon semi colon closely related sentences को जोडने के लिए इस्तमाल किया जाता है जैसे I have a big test tomorrow I cannot go out for dinner अब आप ये सोचेंगे कि हम यहाँ कॉमा इस्तमाल कर सकते थे पर हमने semi colon क्यों इस्तमाल किया वो इसलिए यहाँ इस जुमले के तोनों हिस्सों का आपस में close connection है और इसे एक ही मुकमल जुमले में जाहिर करने के लिए semi colon लगाया गया है और ये मकसद full stop या कॉमा से हासिल नहीं किया जा सकता था semi colon को sentence में इस्तमाल करने का एक मकसद ये भी है कि इस तरह से coordinating conjunction का इस्तमाल कम हो जाता है जैसे and, but, for, so, etc. We had too many fumbles, we lost the game अब इस जुमले को देखें ये sentence दो complete sentence clauses से बना है और इनका आपस में link जाहिर करने के लिए semi colon इस्तमाल किया गया है colon, colon तब इस्तमाल किया जाता है जब हम independent clause को इस्तमाल करके उसे जुमले के बाकी हिस्सों के साथ जोड़ है हो For example, we want to visit three cities in Japan, Tokyo, Osaka and Nagoya अब इस जुमले में independent clause है, we want to visit three cities in Japan जिसके बाद colon लगाया गया है और फिर जापान की three cities mention की गई है Independent clause की मजीद वजाहत के लिए colon लगाया जाता है Apostrophe, contraction Contraction से मुराद एक word में से एक letter निकाल कर उसको short करना यानि छोटा करना Contraction कहलाता है और इस rule में जब भी हम एक love हज़फ करते हैं, omit करते हैं तो उसकी जगा Apostrophe लगाया जाता है इन examples में जैसे I am full form है और I apostrophe के साथ contracted form of word बनता है इन examples में आप देख सकते हैं कि मलकियत यानि Possession को शो करने के लिए Apostrophe का इस्तमाल किया गया है जब भी किसी शख्स का नाम लेकर Possession जाहर की जाती है तो नाम के बाद Apostrophe के साथ S का इजाफा होता है Plural noun case Girls, Boys Plural noun case में जब हम एक से ज़्यादा noun की बात करते हैं तो हम S का इजाफा करते हैं जैसे Girls पर जब हमने कहना हो लड़कियों का या लड़कों का इसके लिए हम Girls और Boys के S के बाद Apostrophe लगाएंगे और दुबारा से S एड़ नहीं करेंगे Possessive pronouns Hers, ours, yours Possessive pronoun के case में आपने केरफुल रहना है कि Apostrophe एड नहीं करना और उसके जगा सिर्फ S एड़ कर दिया जाएगा Its versus its एक जो बहुत ही common mistake की जाती है वो है its and it Apostrophe S की बोलने में तो ये एक जैसे हैं पर its का मतलब है उनका और it Apostrophe S एक contraction है जिसका full form है it is या it has For example, the bird is in its nest यहाँ इस जुमले में कहा गया है कि परिंदा अपने में है यहाँ its का मतलब है अपने अब इस जुमले में कहा गया है कि ये एक अच्छी गारी है यहाँ its एक contraction form है और इसकी full form it is है जाते जाते इंगलिश के 5 new words भी आपके साथ शेयर करते चलें accident, हादसा, bind, बांधना, challenge, ललकारना, delay, ताखीर, eager, बेचैन तो नाजरीन यहाँ आज की topic के end होता है उमीद है आपको हमारी ये वीडियो मोफीद लगी होगी और हमारा lecture आपको बाको बीच समझ में आ गया होगा अगर ऐसा है तो हमारी वीडियो को like करें हमारे channel देंग clicks को subscribe करें और साथ लगे पेल आइकन को भी जरू क्लिक कर दें अब हमारा अगला topic क्या होगा आप जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए अल्लाहनेगे बांध